तो पार्ट वन में हमने कंप्लीट किया, अब हम शुरू करेंगे। कल की इंट्रोडक्शन क्लास थी, आज हम शुरू करेंगे इसका part two, microbial spoilage of food, भोजन को विषाक्त करने वाले सूक्ष्म जीव। लिखो पूरा, भोजन को, ऐसे ये पीडीएफ आपको मिलता होगा, आप लिखते नहीं हो वो अलग बात है। भोजन को विषाक्त करने वाला सूक्ष्म जीव, भोजन को विषाक्त करने वाला सूक्ष्म जीव, क्या नाम है? Microbial SPOILAGE OF FOOD। देखो ये चैप्टर अपना अलग है और ये पढ़ाऊँगा भाई मैं, फूड स्पॉइलेज। इसमें हमें जनरली जो पढ़ना है एक टॉपिक, उसका नाम है मिल्क स्पॉइलेज। मिल्क स्पीसीज मत समझ जाना, क्या है? मिल्क स्पॉइलेज। दूध कैसे विषाक्त होता है, दूध कैसे खराब होते हैं। माइक्रोब्स जो है वो क्या करता है बताओ? फूड को क्या कर देता है? खराब कर देता है। और ये माइक्रोब्स बेचारा क्या करे, ये भी अपने जीवन यापन करने के लिए इसको भोजन तो चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए, तो ये भोजन पे क्या करेगा? आक्रमण। तो धीरे धीरे उसके आक्रमण से वो भोजन ही क्या हो जाता है? खराब। इसका दोष नहीं है, इसलिए इस पे निगाहें गलत मत करना, ये भी अपने स्वार्थ के लिए काम कर रहा है, अपने जीवन यापन के लिए करते हैं। कुछ पॉइंट आज हम देखते हैं। Time taken of a spoilage of food, यहां से एक प्रश्न आता है, छोटी सी कहानी है कि टाइम टेकन का मतलब भोजन को विषाक्त करने के समय के आधार पे, समय के आधार पे, यानी कि कौन सा है जो जल्दी खराब हो जाएगा उसके आधार पे जो इसको तीन भागों में बांटा गया। पहला है नॉन पेरिसेबल या स्टेबल, इसको कहते हैं अस्थाई भोजन। क्या बोलते हो बताओ? स्थायी भोज। किसे कहेंगे अस्थाई? जो खराब ही नहीं होगा। इसको हम आज सुबह वाले भी बैच में बता रहा था, क्या बोलेंगे? नॉन पेरिसेबल। तो बताओ नमक भोजन है या नहीं? है। चीनी है। तो इन सब में चाहे चीनी की बात करें, चाहे शुगर की बात करें, शर्करा की बात करें, या फ्लोर का मतलब होता है क्या, आटा की बात करें, या ड्राई बीन का मतलब होता है दाल, बीन किसमें आते हैं? दाल में। इन सब की आप देख लो, इसको अगर आप जनरल अगर घर में रखते हो तो ये जल्दी खराब नहीं होते हैं। चीनी नहीं होता है खराब, शर्करा नहीं खराब होते हैं, आटा खराब हो जाता है जब इसमें नमी आ जाएगी। इसमें क्या आ जाएगा? नमी। और दाल भी जल्दी खराब नहीं होते हैं। तो इसको किसमें रखा गया है बताओ?
यहां से भी एक बड़े एग्जाम में प्रश्न आ जाते हैं, नॉन पेरिसेबल। लिखने उखने की जरूरत नहीं, एक बार कॉन्सेप्ट बना लेते हैं। अगला है बीच वाला, कि पर्टिकुलर टाइम पे ना ये खराब हो जाएगा, इसे हम कहते हैं सेमी पेरिसेबल, यानी अर्धस्थायी। अर्धस्थायी में कौन है? प्रॉपर स्टोरेज अगर आप करोगे तो ये रहेगा, और थोड़ा बहुत भी कुछ खराबी करोगे भंडारण में, अगर भंडारण सही नहीं है, भंडारण सही नहीं है तो ये क्या हो जाएगा बताओ? सड़ने लगेंगे। और सड़ने लगेंगे तो कौन? पोटैटो और एप्पल। लेकिन फिर भी इसका बीच बीच में हम रख सकते हैं। जैसे आज मैं पढ़ा रहा था, आलू को कितने सप्ताह तक आप भंडारित कर सकते हो? 34 सप्ताह तक हम क्या कर सकते हैं? भंडारित। ये प्रश्न पूछता है। 8 महीने तक आलू को आप खराब नहीं होते हैं। तो ये किसमें आएंगे बताओ? अर्ध। किसमें आएगा? अर्ध में। और एक लास्ट पढ़ते हैं जिसे हम बोलते हैं पेरिसेबल। पेरिसेबल का मतलब खराब हो जाएगा। पेरिसेबल डेली कंजम्पशन जो फूड होते हैं, जैसे मिल्क है, फिश है, एग है, वेजिटेबल है, फ्रूट है, ये सब क्या होते हैं? जल्दी खरे। ब्रेड की बात कर लें तो ब्रेड भी क्या होता है? जल्दी ही खराब। ठीक है, कुछ नहीं इसमें याद उद नहीं करना है आपको। अब यहां से प्रश्न जो आते हैं, जो जो मैं स्टार लगाऊंगा वो आपको पढ़ लेना है जल्दी जल्दी से। क्या कह रहा है देखो, थोड़ा आज फास्ट करूं क्योंकि तुम बोर हो जाते हो, फिर भागने लगते हो। आज छोड़ूंगा ही नहीं तो भागोगे कब? <laughs> जब तक पूरी खत्म ना हो जाए। अब सबसे पहला है भोजन को विषाक्त। भोज्य पदार्थ जो हैं ये विषाक्त होते हैं। विषाक्त किसके द्वारा, किसके द्वारा होते हैं बताओ? अरे भोजन विषाक्त किसके द्वारा? भोजन खराब, स्पॉइलेज का मतलब विषाक्त का से अच्छा शब्द लिखूं क्या? खराब। भोजन खराब किसके द्वारा हो सकता है? पहला तो है वायुमंडल, पर्यावरण के द्वारा। आपने देखा होगा एक शब्द और बायो में आपको पढ़ना होता है, रेंसिडिटी, भोजन की विषाक्तता। ये बड़ा अच्छा प्रश्न है। किसी भोजन को खुले हवा में जब छोड़ देते हैं तो उसको एक दो दिन के बाद देखते हैं चावल दाल उल में दुर्गंध आने लगते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? रेंसिडिटी। क्या बोलते हो? रेंसि, यानी विषाक्त भोजन। क्या भोजन है? री विषाक्त भोजन। इंसेक्ट, कीट के द्वारा भी क्या होता है बताओ? भोज्य पदार्थ खराब होते होते हैं या नहीं? ये तो बहुत अच्छा, हमसे ज्यादा आप कीट जानते होंगे। एंजाइम के कारण भी क्या होते हैं? भोजन विषाक्त होते हैं, खराब होते हैं। और लेकिन मुझे पढ़ना केवल किसके बारे में है बताओ? कि भोजन जो खराब होते हैं किसके द्वारा? माइक्रोब्स के द्वारा। जितना स्टार लगाऊं केवल उतना ही लिख लेना, बाकी फालतू लिखना ही मत। किसके किससे खराब होते हैं? बैक्टीरिया। इसको हिंदी में लिखूं कि भोजन विषाक्त होते हैं, खराब होते हैं सूक्ष्म जीव जीवाणु से, कवक से, जीवाणु से और कवक से। अब इस जीवाणु में और कवक में कवक में पूछा जाए तो मेनली दो याद रखेंगे कौन कौन एक का नाम है मोल्ड और दूसरे का नाम है क्या? ईस्ट। दो तीन बार लिख चुका हूं इस पॉइंट को। क्या क्या है बताओ? मोल्ड और ईस्ट। अब आपको पूछा जाए, दो प्रश्न आते हैं, एक शब्द आता है जानते हो, डिब्बा बंदी। पोस्ट हार्वेस्ट में पढ़ाऊंगा, क्या नाम है बताओ? डिब्बा बंदी। अंग्रेज लोग इसी शब्द को बोल देगा कैनिंग। क्या बोलते हैं? जितने डिब्बा में बंद पदार्थ आते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? डिब्बा बंदी। दो तरह के डब्बा हम जनरली यूज करते हैं, या तो कांच का तो उसे बोटलिंग कहते हैं, और प्लास्टिक का अगर हम बर्तन यूज करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? डिब्बा बंदी। तो दोनों में शब्द यूज है। तो बोटलिंग क्या होता है, डिब्बा बंदी क्या होता है? तो बोटलिंग, बोटलिंग का मतलब बोतल, और बोतल का मतलब कांच का बोतल। किसका बोतल रखोगे? कांच का। ये बाद में हम एपार्डस के बारे में पढ़ेंगे। अभी आपको पूछा जाए कि अगर कोई प्र, प्रोसेसिंग करते हैं, देखो ये बाद में ना कंपनी जब तुम आ, कोई इंटरव्यू are दोगे तो इसमें समझ में आएगा प्रोसेसिंग क्या होता है। प्रोसेसिंग का मतलब होता है संसाधन। क्या होता है बताओ? संसाधन। एक शब्द लिखा रहता है, जैसे टमाटर की कंपनी में जाओगे ना, या जैम जेली जो बनाते हैं, सॉस बनाते हैं, केचप बनाते हैं, इवन फर्टिलाइजर जो बनाते हैं, यूरिया बनाते हैं, डीएपी, कभी आपने कंपनी देखा है कभी जाकर? नहीं। तो उसमें लिखा रहता है प्रोसेसिंग यूनिट, एक बड़ा सा बिल्डिंग में क्या लिखा रहेगा बाहर बाहर? प्रोसेसिंग यूनिट। तो हम अभी इतना ही समझ लेते हैं, प्रोसेसिंग यूनिट का मतलब उसमें पूरा इंडस्ट्री लगा होगा। क्या लगा होगा बताओ? तो जब भी संसाधन प्रोसेसिंग की बात चले तो आपको समझना इंडस्ट्री, हीट जनरेट होगा, गर्मी होगा, तो ये इतना ही समझना है। तो प्रोसेसिंग या केनिंग में सबसे विषाक्त अगर करता है, कोई नुकसान पहुंचाता है डिब्बाबंदी में, तो वो कौन पहुंचाता है? बैक्टीरिया। एक प्रश्न तो यहां से ध्यान रखना, बहुत अच्छा प्रश्न बनेगा कि डिब्बाबंदी में कौन सा सूक्ष्म जीव जो है डिब्बा के अंदर भी विषाक्त कर देगा, वो कौन करेगा? बैक्टीरिया। अब देखो यहां से प्रश्न, अब इसी कॉन्सेप्ट को मैं यहां लगाता हूं, food growth rate by microbes, यानी भोजन में, भोजन में या भोजन पर सूक्ष्म जीव का वृद्धि दर, वृद्धि दर, भोजन जो आपका है, कोई भी भोजन है, इस पे सबसे ज्यादा वृद्धि कौन करता है?
ये याद रहेंगे ना पॉइंट कि बताओ सबसे ज्यादा वृद्धि किस पे करता है भोजन पे? बैक्टीरिया। और अगर इवन मानव बोला जाए तो भी कौन है? बैक्टीरिया। इवन हमें एनिमेलिया बोला जाए, एनिमल बोला जाए तो भी आंसर कौन आएगा? बैक्टीरिया। पूछा, अब देख एनिमल से क्या-क्या प्रश्न पूछ सकता है, दिमाग को थोड़ा ब्रॉड रखना। शुगर में ज्यादा बीमारी किसमें हुआ? सुअर, सुअर, पिग, पिग, पिग में, गाय में, भैंस में, मानव में, चूहा में, इन सब में ज्यादा कौन फैलता है? बैक्टीरिया, तेजी से। उसके बाद ये दोनों किसकी ब्रांच हम समझ रहे हैं बताओ? कवक। और कवक ज्यादा बीमारी फैलाता है किसमें? पादप में। किसमें फैलाता है? तो ये दोनों चीजें अलग-अलग है, इसको अपन समझेंगे कि कवक को सेलुलोज पसंद है और सेलुलोज ज्यादा मिलेगा किसमें बताओ? प्लांट में। किसमें मिलेगा? जैसे आपको पूछता होगा एग्जाम में दीमक, तो दीमक को क्या पसंद है? सेलुलोज। तो लकड़ी उकड़ी पे देखा होगा कौन ज्यादा लग जाते हैं? दीमक। तो ये नहीं कि कोई सूक्ष्म जीव किसी पे अटैक करेगा, उसका नेचर होना चाहिए कि उसको पसंद क्या है, उस पे वो ज्यादा अच्छा से क्या करेगा? ग्रोथ करेगा। बताओ इस स्लाइड से एक लाइन अगर कोई बच्चा लिखना चाहेगा तो क्या लिखेगा बताओ कि भोजन पे सबसे ज्यादा ग्रोथ किसका होता है? बस केवल एक, कि, कि, किसका? बैक्टीरिया। बस अब एक लाइन तो तुम लिख ही सकते हो, बोलते बोलते ऐसे लिखते चले जाओ अपने, क्या बार बार बोलो कि लिखना है। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से हम टॉपिक नंबर टू शुरू करेंगे जिसका इंपॉर्टेंट नाम क्या है? फैक्टर अफेक्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म। आप लोग ध्यान से इसका हेडिंग दे देना, यहां से प्रश्न आते हैं।